प्रवासी टीवी देख करें सारे दर्शनकाना प्रवासी प्रोपर्टीज दे शोदेविच स्वागत है जिद्धा कि असी ब्रेक तो पहला गल कारे सिगे इंवेस्टम पारे शोटरम इंवेस्टमेंट पारे मैं ओधा ही हुन समशे ते लोजी तो पुछूंगी कि सर जिद् परविंजी ने जानकारी दिती भी असे किते इंवेस्ट कर साथ हैं किदना ओदे विच्छों पैनिफिस्ट कर साकते हैं ओदे इसार में पुछूंगी कि जड़े लॉंग टम इन्वेस्मेंट होंदे हैं ओदे रियल स्टेट दा मार्केट ही किसे लिए क्यों इन्ना जादा एह में दिखती जान दिया एस कंपेर तो कोई होरी इंवेस्मेंट हो लाएक जी इदा सब्तों बढ़ना कारणता है दिखो जी के जड़ी रियल स्टेट इन्वेस्मेंट है ओ एक सब्स्टेंशल इंवेस्मेंट है तुसी काफी कुछ सोचना हुंदा है और सब्तों पैरली जी गाली यह है कि तुसी एक प्रॉपर प्लैन बनाओ के तो आड़ा एक्शल विजन की है जी तुसी शोर्ट टर्म अपने पैसे इन्वेस्मेंट करना चांद हो ते ओविसली तो अनू किसे एहोजी प्रॉपर्टी दे वेच इन्वेस्मेंट करना चांद है जिते तुसी तोड़ा जाहूर खर्चा करके उनू फिलिप करके ते तुसी अपने पैसे बार कट लो जी लॉंग टर्म दे वेच यूशली जी जीडी मेरे दमाग दे वेच उन्दी अगल के लैंड जीडिया एक लॉंग टर्म इन्वेस्मेंट दा बहुत वदिया टूल है तुसी क्यों एक जरिया है जिते सारी पॉपलेशन नो समाया जा सकता है तो नवास्ते कार बनाए जा सकते है उन्हां वास्ते हूर फैसिलिटीज बनाईया जा सकती है जिमें मॉल होगे रीक्रियेशन सेंटर होगे ते जे तुसी टाइमली एक लैंड दा पीस बाई कार लेनने हूं और क्वास्ते कारें जो कशीए सब्सक्राइब गुट समाया जा सकता है जाता है जिड़ी आपा जाब कर दे कर में अधे बेल्स हुए मम वेल्थ क्रियेशन देवेच जी नहीं तुसे बहुत वदिया गल कही है सर तुसे कुछ आड़ करना चाहूंए देवेच एक क्राखी जी मैं थी चीज आड़ करनी जाओंगे कि जड़ी रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट आए क्यों ज्यादा मतलब जिमें कहलो के वदिया मनन अपने कुल 55,000 डालर तुसे इन्वेस्ट करते हैं जी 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 आपने पंजाहिया डालर ते आण दी है जिन्हीं आपने कई परसंटेज रिटरन आ वह उस अमाउंट दे उत्ते हैं दी है रियल स्टेट देवेच एक सब तो बदिया चीज की या कि जी ता तो अनू काफी ब बाइ कर देऊं जो हो प्रॉपर्टी तुसी जीदेचे इन्वेस्ट कर देऊं उदी जीडी अमाउंट आ उपन्जाह या डल रहनी है उदी अमाउंट चाहर जा पांज लग डल रहा है ओहुं जेड़ा तुसी लेवरेज ले रहे हो नो डाउट के तुसी बैंक तो जो पैसे तो भी थले या पर जी अपा एवरेज देखिये पिशले दस साला ने विच यहां बीस साला ने विच अरियल स्टेट दी जीटी है देविच जी अपा देखिये ता कट तो कट भी जीडी इन ग्रोथ होई या किसे भी साल ओवी चार तो पांच परसेंट मिनीमम ग्रोथ अच्छा उन जीडी अमाउंट ते ग्रोथ हों दी या ता ओ ग्रोथ पांच लग दे कर देखिये उपर जे पांच परसेंट अपल आए ता पच्ची हजार होई ना के पंजाह जार देखिया पर परसेंट आपने जीडी ग्रोथ होई या तो एस करके जीडी यह लेवरेज जा यह बहुत वड़ा टूला रियल स्टेट इंडस्ट्री देविच जीडी के मतलों इन्वेस्टर्स दी जा तुसी जे एंड जूजर हों जित्वे तुसी किसे रियल स्टेट देविच कोई चीज बाए कर देऊं वह तो बगधी बहुत वड़ी हेल्प कर दिया क्योंकि तुसी मौटगेज जीडी लह सकते होंने हों और जिस तरह के आपां सारे दर्शक जान दीने के आपा कोई ना कोई जॉब जाब बिजनस कुछ ना कुछ आपा कर रहे होंने हैं तो आप अनू मौटगेज ने जिडिया मिल जान दिया ने थे और ठीका के बैंक यह क्राइट ऐस तो जाधा मूट दिया रीयल स्टेट देवचे जी बिलकुल सही क्या से तुसी मैं देन आल आल ता नू यू पुछना चाहूँगे भी थोड़ा जी इंडुस्ट्रेयल इन्वेस्टमेंट देवारे थोड़ी जी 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 गल घरीये ता इंडूस्ट्रेश्ट्र एक वुधिच देखो डिपेंड कर्दा के इंडिविजुल आजो इन्वेस्टर है वो था एक्सपीरियेंस की है यह तां वो फिर्स टाइब इन्वेस्टर है तां उदे ली बड़े अन्नों होंगे उस फील्ड देवेच यह क्योंकि एक करदे वेके इन्वेस्ट करना और एक इन तो अनु तुसी एक होम इंस्पेक्टर तो इंस्पेक्शन करवा हो तो अनु पिक्चर जड़ी है काफी हद तक क्लियर हो जानी है जे तुसी तुस्ट टाइम इन्वेस्टर हो और तुसी किसे कमर्शियल या इंडर्स्टियल यूनिट दे विच इन्वेस्ट का रहे हो उदे च बड़े अन्नोंस ने जी जोनिंग की है कि उधे कोई इन्वार्मेंट दा इस्जू है गया इत्थे यूज़ेस जड़ेया की की सो पड़े ही अन्नून एदे विच है इने परकब्राउन दी लोड नहीं है क्योंकि जदो तुसी कोई वी कम कर देओ ते जरूरी नहीं कि उधी सारी नौलेज तो अन्नू होवे तुसी किसे प्रफेशन जड़ाया प्रफेशनल आया उदे नाल मीटिंग करो तुसी सानूम एक स्ट्रेटजी बनाओ एक प्लैन बनाओ और उदे मताबिक ही तुसी इन्वेस्मेंट करो मेरे सामनाल इस सब तो बेसिक रूल होएगा किसे वी इन्वेस्मेंट जी बिल्कुल बिल्कुल सही गल गई सर तुसी कुश्य देवेच आड़ करना जाओ दिना लिए जिस तरह सामने दस्या के अगर तो अड़ी एक्सपर्टीज नहीं भी है इस फील देवेच तो उसी परफेशनल दी हैल्प लॉप और बाकी जिस तरह राखी जी के जी साड़ी टीम मतलब साड़ी टीम सी मतलब तिन तरह दे डिफरेंट टीम्स अपरेट कार रहे हैं एक रिसेल वास पर देशनल वी साड़ा टाई आप ता मैं एक वर जुरूर कोंगा कि सानु तुसी कॉंटेक्ट जुरूर करो सड़ीनल मीटिंग सेट कर सकते हो तुसी मिल सकते हो सनु और वास्ते कोई भी तो अड़ा ओब्लीगेशन नहीं फ्री ओफ कॉस्ट हा और तुसी मतलब एची मै आइडिया दे सकते हैं कि उदेश किडियां चीजा ना ख्याल लखना बाकि जे अपन उदेश किसी होई प्रफेशनल दीवी जुरूरत पेंदियत आप उस प्रफेशनल दीवी हैल्प लै सकते हैं जी बिलकुल मैं भी एदे वेची थोड़ा जाई एड करूंगी अपने द जान तो उस चीज दे सलाल इती जावे ते जरूरी नहीं भी तुसी इनना तो ही सलालो थाटे आप दा कोई परसनल कोई गाइडन्स हैंगा ओते जुट सलाल है सकते हैं तुसी आजे इना भी सलाल लेंगे तुसी स्क्रीन देटिटेल्स देटेश कर सकते हो ते बिलकुल फ् में दश्यकानों भी एई कहूंगी कि हुन समास मापती वाला में सारे आते लोंगी हुन इजाजत मेनों दो इजाजत तानवाद